So hello everyone, welcome back to your channel guys. कैसे हैं आप सब? होप करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे होंगे। तो गाइस आपके बहुत से रिक्वेस्ट आ रहे थे कि भैया आपने फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग पे तो वीडियो बना दी, पर प्लीज़ एक लॉ और एक डायरेक्ट टैक्स पे प्लीज़ वीडियो बना दो। तो लॉ पे तो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, पर डायरेक्ट टैक्स पे भी कोशिश करूँगा मैं आप तक जल्दी अपडेट करूँ। देखो वीडियो ना बनाने का रीज़न अभी बस इतना सा है कि आप एग्जाम्स के टाइम पे इन सब चीज़ों पे फोकस ना करें। देखो इंपॉर्टेंट सारे चैप्टर होते हैं, पर आप अगर सेलेक्टिव स्टडी कर रहे हैं तो उसके लिए मैं आपको बता सकता हूँ, या एबीसी एनालिसिस पे भी मैंने वीडियो बना रखी है, आप वो भी देख सकते हो। तो अभी आपके कहने पर मैं स्ट्रेटेजी के ऊपर भी वीडियो बना देता हूँ, ठीक है। आप इस चैप्टर को करके चले जाओ, ठीक है। एग्जाम्पशन के लिए मैं ये खासकर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो बिना टाइम वेस्ट के चलो स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइज, अगर आप चैनल पर नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना गाइज। इतनी मेहनत करने के बाद भी अगर आप वीडियो को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो गाइज कहाँ से motivation लाएंगे हम सब, ठीक है। तो प्लीज़ इतनी मेहनत के बाद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो, ठीक है। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए चलो स्टार्ट करते हैं। कुछ इसके Law and Ethics के इंपॉर्टेंट चैप्टर देखो बता, बताना चाहूँगा मैं कि अगर मैं इसकी बात करूँ तो देखो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पूरा एक क्वेश्चन इस पे बन के आता है, ठीक है, पूरा एक क्वेश्चन। और शॉर्ट नोट्स जो होते हैं उसमें से भी कॉन्ट्रैक्ट पे जरूर कोई ना कोई क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, ठीक है। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बिल्कुल मत छोड़ना, ठीक है। अकेला चैप्टर पंद्रह से बीस नंबर का वेटेज रखता है, ठीक है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट जरूर करके जाना। हाँ लेंदी थोड़ा चैप्टर है लेकिन फालतू की चीज़ें उस चैप्टर में, ठीक है। तो जो जो इंपॉर्टेंट सी चीज़ें जो है वो मैंने वीडियो बना रखी है, प्लेलिस्ट पे जाना CMA inter law and ethics पे, ठीक है, उस पर देखना बीस मिनट पंद्रह मिनट ऐसे ऐसे करके, ठीक है, जो जो इंपॉर्टेंट सी चीज़ें वो मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। उसका डीप नॉलेज अगर लेना हो तो आप एक बार मॉड्यूल से रेफर कर सकते, उसमें से देख सकते हो आप, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूं एलएलपी, तो एलएलपी के ऊपर भी मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि देखो इसमें से भी क्वेश्चन पूछते हैं। और ये सब जो चैप्टर है ना गाइस, देखो इसके लिए मैंने आपको एक नोट बताया, जो हम खुशी से सीखते हैं उसे हम कभी नहीं भूलते, ठीक है। तो खुशी से सीखना, देखो आगे जाके ये सब चीज़ें आपके काम आने वाली है। तो एलएलपी वगैरह हो गए, देखो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, एलएलपी, ये सब काम की चीज़ें जो आपको आगे काम आ सकती है, ठीक है। लेकिन इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में से कभी मैंने देखा नहीं है इतना कि क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। तो लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनर, ठीक है, ये भी ऐसे ही हैं, इनमें से क्वेश्चन कम पूछते हैं, लेकिन आप इसको क्या कर सकते हो, आते हैं ये, लेकिन जैसे जैसे मैं बताना चाहूँगा कि शॉर्ट नोट्स आते हैं तो कितने बच्चे उसको छोड़ देते हैं, बाकी का क्वेश्चन कर लेते हैं, तो इसलिए इसको ज़्यादा रेफर नहीं करते वो, लेकिन एलएलपी आपको करके जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूँगा फैक्ट्रीज एक्ट, इस पे इसके प्रोविजंस अच्छे से याद करके जाना, ठीक है। उसके बाद gratuity, payment of gratuity act, ये करके जाना। डायरेक्टर का पूरा सिंगल क्वेश्चन पूछता है, देखो एक आईसीए, ठीक है, यानी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, और एक डायरेक्टर हो गया। इसके सिंगल सिंगल पूरे क्वेश्चन पूछेंगे। आपको पता है कि एक क्वेश्चन के दो पार्ट होते हैं, ठीक है, तो ए और बी, ठीक है, तो दोनों इसी पे ही पूछे जाएंगे। तो ये आप समझ सकते हो कि पंद्रह पंद्रह यानी तीस नंबर, तीस नंबर तो यार यहीं पे हो गए, ठीक है, थर्टी मार्क्स तो यहीं आपने कवर कर लिए। उसके बाद एथिक्स में से दस नंबर का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, तो एथिक्स करके जाना। फिर E S I, E S I में कुछ प्रोविजंस है वो आप करके जाना। आपको पता है कि यहाँ पे ई एस आई के लिए हमारा ट्वेंटी वन थाउजेंड ये जो है हमारा इसकी लिमिट है, ठीक है। तो अ, ऐसे ही E S I, E S I के बाद में एस ओ जी ए यानी सेल ऑफ गुड्स एक्ट, ये आप करके जाना। नाइनटीन थर्टी जो हमारा एक्ट है सेल ऑफ गुड्स एक्ट का, ये करके जाना, ठीक है गाइज। उसके बाद मैं अगर बात करूँ तो एमसीक्यू आपको जैसा कि पता है कि 25 मार्क्स अकॉर्डिंग टू प्रीवियस जो हमारा ऑफलाइन एग्जाम हुआ था उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, 25 मार्क्स का एमसीक्यू पूछा जाएगा। तो एमसीक्यू आपको यार कहीं नहीं देखना, ये जो आप देखते हो ना कि ये जो टीचर जो आपसे एमसीक्यू पूछते हैं वो कहीं से नहीं पूछते भाई। वो क्या करते हैं, पहले क्या पूछा हुआ है और मॉड्यूल के पीछे क्या लिखा हुआ है, इन सबको कंबाइन करके आपको एक एमसीक्यू का पीडीएफ बना के दे देंगे। तो कहीं भी इधर उधर नहीं झांकना है, एमसीक्यू मॉड्यूल से करके जाओ, एक आपको भी तसल्ली होगी कि मैंने मॉड्यूल का कवर कर लिया है, ऊपर से पूछते भी उसी के अंदर से, ठीक है। तो एमसीक्यू के लिए आपको क्या करना है, रिवाइज फ्रॉम मॉड्यूल, ये हमेशा आपको मॉड्यूल से रिवाइज करना है। और लास्ट में एक ही बात कहना चाहूँगा, always prefer marathon specially for selective study. अगर आप सेलेक्टिव स्टडी कर रहे हो तो हमेशा आपको मैराथन करके ही जाना है, ठीक है। भले ही इससे पहले आप मैराथन कर लो या मैराथन लास्ट में, मेरे हिसाब से अभी कर लो। क्यों? क्योंकि पाँच तारीख को एग्ज़ाम है। अब पाँच तारीख से पहले अगर आप ये यूट्यूब यूट्यूब पे अभी भी अगर लगे पड़े हो उस टाइम पे भी, यानी एग्ज़ाम से पाँच दिन पहले, ठीक है, आपको सब कुछ छोड़ देना है। ये फ़ोन वगैरह जो भी चीज़ें है, आप जो सोशल मीडिया से कनेक्टेड हो वो तो आपको कब से बहुत पहले ही छोड़ देना है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से दूर हो जाना, मैराथन वगैरह जो भी करना है वो अभी तीन चार दिन के अंदर कवर कर, कवर कर लो, ठीक है। आने वाले टाइम पे उसके लिए आपको कोई दोबारा चीज़ उठानी ना पड़े, ठीक है। किताबें होनी चाहिए बस लास्ट में आपके एग्जाम्स के टाइम, ठीक है। सेल्फ स्टडी, और हाँ सबसे बड़ी बात ये आपको राइटिंग, ठीक है, यानी राइटिंग आपको लिख लिख के प्रैक्टिस करना है। पहले ही बता दे रहा हूँ, एक ए फोर शीट जो होती है वो ले लेना और लिख लिख के प्रैक्टिस करना। ना ना याद आए तो फिर बोलना कि हाँ भैया याद नहीं हुआ मुझे, ठीक है, वो ऐसे ही याद होगा लो, ठीक है। सेक्शन के लिए मैं बता दूं, सेक्शन की रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं है। इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना, मीन्स और इंक्लूड, ठीक है। मीन्स का मतलब अगर कोई चीज़ आप लिख रहे हो मीन्स लगा के, यानी अगर कोई क्वेश्चन पूछ दे कि हैजार्डस प्रोसेस, ठीक है, तो इसका अगर आपने डेफिनेशन लिखा कि हैजार्डस प्रोसेस मीन्स, तो मीन्स के आगे आपको वही चीज़ लिखना होगा जो बेयर एक्ट में है, ठीक है। और अगर आप इंक्लूड्स लिखते हो तो यानी ये ये चीज़ें भी इसमें शामिल है। तो दो चीज़ का ध्यान रखना, मीन्स कब लगा रहे हो, इंक्लूड कब लगा रहे हो। अगर लगा भी रहे हो तो ऐसे लग, मतलब अपने तरीके से लिखना।
हमेशा शॉर्ट नोट जो होते हैं ऐसे लिखना कि कोई भी चीज़ है जैसे हैजार्डस प्रोसेस ही है, मीन्स दिस टर्म, ठीक है, टर्म एज डिफाइंड एज, ऐसे ऐसे करके आप लिख सकते हो। इसको अच्छे तरीके से अपने हिसाब से लिखना, ठीक है। आप जहाँ पे कंफर्टेबल अपने आप को फील करें और आपको लगे कि ऐसा मेरा मार्क्स जो है वो डिडक्ट नहीं होगा, शॉर्ट नहीं करेंगे वो, ठीक है। तो गाइज मिलता हूँ इसी के बाद। और हाँ, कोशिश करना कि गाइज अच्छे से अपने एग्जाम्स के टाइम पे बिल्कुल माइंड को बिल्कुल रिफ्रेश रखो, ऐसा नहीं कि आप स्ट्रेस में हो, पेपर भी आपको आता हुआ क्वेश्चन भी आप छोड़ के आ जाओगे, ठीक है। तो गाइज ये थी मेरी तरफ से आपको एमसीक्यू के लिए और ये लॉ के पेपर के लिए मैंने ये सब चीज़ें आपको बताई है। होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइज वीडियो को लाइक किया करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। देखो वीडियो को लाइक करने का मतलब बस यही है कि और भी बच्चों तक ये वीडियो क्या होगा, फैलेगा, ठीक है। तो गाइज मिलते हैं इसी के साथ, टेक केयर, बाय बाय।